प्रेज the Lord. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने मेरे और आपके जीवन में जोड़ दिया है। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ। और आज का जो संदेश है वो है चर्च से रिलेटेड है। चर्च से, कलीसिया, चर्च, भवन, जहां पर हम जाते हैं, इकट्ठा होते हैं और प्रभु से मुलाकात करते हैं। तो आज का जो संदेश है वो बहुत महत्वपूर्ण है। बने रहिएगा मेरे साथ और पूरा संदेश सुनिए, ताकि वो जो बातें मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूं वो आपके जीवन में काम करें और आप इसकी गहराई को समझ सकें कि चर्च जाना क्यों ज़रूरी है और कैसे चर्च जाया जाता है। Praise the Lord. मेरा दूसरा जो चैनल है True Pearls, उसमें आज का एक सवाल है कि एप्राता किसे कहा जाता है, कौन सा शहर है वो जिसे एप्राता कहते हैं। अगर आप जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पर आज, आज का लिंक, आज के Video का लिंक आपको मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि एप्राता किस शहर को कहा जाता है। इज़राइल में वो जगह है, क्या नाम है उसका, ज़रूर सुनिएगा, देखिएगा और अपनी नॉलेज बढ़ाइएगा। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए कि जिद है सच को फैलाने की। सच क्या है? परमेश्वर का वचन। Praise the Lord. आइए एक छोटी सी प्रार्थना करते हैं, उसके बाद हम आज के वचन में चलेंगे। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूं प्रभु जी आज की सुबह दिखाने के लिए। आज के वचन को शेयर करने प्रभु मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिल दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें इस वचन में छिपी हैं वो हम पे प्रकट करना प्रभु, ताकि उन बातों को हम जानें और अपने जीवन को उसी के अनुसार गुजारने वाले बन सकें। प्रभु जी, जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग बीमारियों को, चिंताओं को, परेशानियों को, दुख तकलीफों को, क्लेशों को, तफरकों को, मनमुटाव को प्रभु जी, लड़ाई झगड़ों को, तलाक को हर एक के घर से दूर कर देना प्रभु जी। असाध्य रोग, बुरी बुरी बीमारियां प्रभु जी, लंबे समय से चली आ रही बीमारियां भी प्रभु अपने बच्चों के जीवन से, शरीर से दूर कर दे प्रभु, क्योंकि शरीर तेरा मंदिर है और इसमें किसी भी बीमारी की कोई जगह नहीं है। प्रभु जी, बहुत से घरों में संतान नहीं है, उन्हें संतान की आशीष दे। जो लोग बेरोजगार हैं उनको रोजगार दे प्रभु जी। जो नशे से लिप्त हैं प्रभु जी, उनको नशे से मुक्ति दे मेरे परमेश्वर। और जो कर्जे में दबे हुए हैं प्रभु जी, अपने बच्चों के शरीर ऊपर से कर्जे की दुष्टात्मा को दूर कर दे मेरे प्रभु, ताकि प्रभु तेरे बच्चे गवाही दे सकें कि यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। धन्यवाद देता हूं प्रभु, तूने मेरी इस प्रार्थना को भी सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए आज के इस संदेश को मैं शुरू करूंगा और संदेश जो है वो है चर्च जाने के ऊपर कि हम किस प्रकार से चर्च में एंट्री करते हैं, कैसे चर्च जाते हैं। अगर जो मैं बातें आज आपको बताने जा रहा हूं, अगर आप ऐसे चर्च जाते हैं तो फिर चर्च जाने का कोई फायदा नहीं है। घर में रहें, कोई फायदा नहीं है ऐसे चर्च में बैठने का, जाने का। हाँ, अगर जो दूसरा पार्ट मैं इसका बताऊंगा, अगर जो बाइबल में लिखा है, बाइबल में लिखा है कि हमें कैसे चर्च जाना चाहिए, वो बात मैं आज आपको बताऊंगा। तो अगर ऐसा आप करते हैं तो परमेश्वर उसका प्रतिफल आपको जरूर देगा। Praise the Lord. तो आइए हम देखेंगे कि किस प्रकार से लोग चर्च में एंट्री करते हैं, उसके बाद हम वचन में चलेंगे। हम देखते हैं कि जब चर्च में लोग आते हैं तो संसारिक बातें करते हुए उसमें एंट्री करते हैं। किसी की बुराई, किसी के विषय में कोई एक टॉपिक होता है राजनीति का, खेल का और अपने शहर का या किसी भी बात का, अपने रिश्तेदारों का कोई भी टॉपिक होता है, उस पर बातचीत करते करते और चर्च में एंट्री करके आकर बैठ जाते हैं लोग। पहली बात पहली बात ये होती है। दूसरी बात क्या होती है कि जब चर्च में एंट्री करते हैं और अभी चर्च शुरू होने में, आरंभ होने में अगर समय है, तब भी क्या करते हैं, इधर उधर की बातें करते हैं, इधर देखते हैं, उधर देखते हैं, पीछे मुड़ मुड़ के देखते हैं कि हमारे रिश्तेदार अभी तक आए या नहीं आए, और अगर नहीं आएंगे तो मन में कुड़ेंगे कि यार ये हमेशा ही लेट आते हैं। इस तरह की बातें मन में आती हैं और फिर क्या होता है, वो जो उपस्थिति परमेश्वर की हमें चाहिए वो उपस्थिति नहीं बन पाती। तो ये दूसरा स्टेप जो है, पहला स्टेप क्या है कि हम अंदर आते समय, एंट्री करते समय क्या करते हैं, संसारिक बातें कर रहे होते हैं। फिर उसके बाद दूसरे, दूसरा जो पॉइंट है वो ये है कि हम जब अंदर बैठ जाते हैं चर्च में, चाहे वो घरेलू चर्च हो, चाहे वो बड़ा चर्च हो, हर एक चर्च की बात मैं कर रहा हूं, जो नीचे बैठते हैं वो लोग भी और जो बेंचेस पर बैठते हैं वो भी क्या करते हैं, दूसरे पॉइंट में वो इधर उधर देखते हैं, संसारिक बातें करते हैं और विश करते हैं एक दूसरे को हाथ हिलाकर, दूर बैठे होते हैं तो उनको देखकर हाथ हिलाकर उन्हें विश करते हैं। तो ये दूसरी गलती है। तीसरी गलती क्या करते हैं कि जब प्रचार शुरू हो जाता है और पास्टर जी कहते हैं कि निकाल लीजिए जो भी वचन पास्टर जी या रेवरेंड जो परमेश्वर के दास दासी जो होते हैं, जो प्रचार कर रहे होते हैं, वो जब वचन बताते हैं तो हमारे पास बाइबल ना होकर ये मोबाइल होता है, क्योंकि फ़ोन में बाइबल ऐप है, उसे डाउनलोड किया जाता है और चर्च में मोबाइल लेकर जाया जाता है। उसके बाद क्या होता है, जब पास्टर जी वचन बताते हैं तो उसे क्लिक करके खोला जाता है और उसको देखा जाता है कि पास्टर जी ने कौन सा वचन बताया है। लेकिन क्या होता है कि यहाँ पर ऊपर की साइड एक नोटिफिकेशन आता है व्हाट्सएप का और बहुत सारे इंस्टाग्राम का, टेलीग्राम का, ट्विटर का, ये सब, फेसबुक का, ये सब ऊपर आ जाते हैं। और क्या होता है कि जैसे ही नोटिफिकेशन आता है वहाँ पर ऐसे करके उसको क्लिक कर दिया जाता है और जैसे ही वो खुलता है तो वहाँ पर मैसेज दिखता है। और कोई भी हो पूछता भी कहाँ हो आप, तो लिखते हैं मैं चर्च में हूँ, बाद में बात करता हूँ। अरे नहीं, बहुत ज़रूरी बात करनी है। अच्छा चलो बताए क्या बात है, जल्दी से बताओ। तो बताया, फिर उसके बाद क्या आज ऐसे मुझे वहाँ जाना है, तुमने चलना है तो बताओ। इस तरह से बातचीत शुरू हो जाती है और फिर क्या होता है, खट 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 करके फटाफट फटाफट ये दोनों अपने अंगूठे यूज करके हम वहाँ पर मैसेज करने शुरू कर देते हैं। वहाँ पर वचन चल रहा है, परमेश्वर का वचन चल रहा है, वहाँ पर हम अगर ऐसा काम कर रहे हैं, वचन चलते समय अगर हम किसी से चैटिंग कर रहे हैं, हम परमेश्वर के वचन की तौहीन कर रहे हैं, अनादर कर रहे हैं, हम उसको निगलेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि जो चीज़ हमें चाहिए, जिस लिए हम वहाँ पर आए हैं, वही काम हम नहीं कर रहे, तो फिर वहाँ जाना बेकार है। ये तीसरी गलती हम करते हैं, यहाँ हम मोबाइल को यूज़ करते हैं। हमें करना क्या है, हमें चर्च में हमेशा अपनी टेक्स्ट बाइबल लेकर जानी चाहिए, क्योंकि जब हम इस बाइबल को खोलते हैं ऐसे, तो अगर वचन यहाँ पर लिखा है और हम उसे पढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं कोई ऐसी वर्स हमको मिल जाती है जो हमें अट्रैक्ट करती है, पता चलता है ये, ये वचन बहुत अच्छा है, फिर हम उसे अंडरलाइन कर लेते हैं और फिर बाद में उसे घर में पढ़ते हैं या कहीं चर्च के बाद भी हम उसे पढ़ते हैं। तो टेक्स्ट बाइबल हमारे हाथ में होना ज़रूरी है, ना कि ये बाइबल, ये मोबाइल बाइबल। तो ये मोबाइल क्या करता है, हमें भटका देता है चर्च में बैठे हुए भी। और जब हम उसे क्लिक करते हैं व्हाट्सएप पर तो वहाँ पर चैटिंग शुरू हो जाती है, वो लंबी चली जाती है और उसके बाद क्या होता है, तब तक वचन भी खत्म हो जाता है। और फिर जब हम फ़ोन को रखते हैं, पता चला वचन भी खत्म हो गया, पास्टर जी ने तो आमीन भी बोल दिया, प्रार्थना भी कर दिया, आखिरी सब कुछ खत्म हो गया। तो ये गलतियां हम करते हैं चर्च में एंट्री करते समय। सबसे पहली गलती हम क्या करते हैं कि जब हम चर्च में एंट्री करते हैं तो हम सांसारिक बातें कर रहे होते हैं। दूसरी बात गलती हम क्या करते हैं, जब हम चर्च में बैठ जाते हैं तब हम इधर उधर देखते हैं कौन आया है, कौन गया है, किसने कैसे कपड़े पहने, ये भी देखते हैं हम लोग, किसने कैसी साड़ी पहनी है, कैसी ड्रेस पहनी है, कैसा सूट पहना है, कैसी सैंडल जूते पहने, ये सब चीज़ों पर नज़र होती है लोगों की। और फिर रिश्तेदारों को ढूंढते हैं, क्योंकि हमने क्या सेंटर पॉइंट बना रखा है चर्च को कि वहाँ पर हमारी मौसी, फूफी, मामा, चाचा मिलने आएंगे, वहाँ पर आएंगे तो हम उनसे मिल लेंगे, वैसे तो मिला नहीं जाता, तो एक सेंटर पॉइंट बना लेते हैं कि वहाँ पर आकर मिलते हैं।
तो ये दूसरी गलती है। तीसरी मैंने बताई है मोबाइल की बाइबल, उसे जब हम खोलते हैं तो नोटिफिकेशन भी होता है उसमें। अगर हाँ, अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो नेट बंद कर दीजिए, नोटिफिकेशन नहीं आएगा। आप उस बाइबल को आराम से, जो परमेश्वर का वचन परमेश्वर के दास दासी दे रहे हैं, तब हम उसे पढ़ सकते हैं। Praise the Lord. अब इसका दूसरा रूप देखते हैं कि हमें करना क्या चाहिए। अगर ये तीनों बातें हम कर रहे हैं तो हमारा चर्च जाना बेकार है, क्योंकि वो आत्मिकता हमें नहीं मिलेगी जिसकी हमें जरूरत है। हमारी आत्मिक ग्रोथ नहीं होगी, हम वैसे के वैसे रहेंगे, ठंडे के ठंडे। तो हमें क्या बनना, सरगर्म बनने के लिए कुछ काम करने पड़ेंगे। हम जब भवन में जाते हैं परमेश्वर के, तो हमें कैसे एंट्री करना है, कैसे वहां पर बैठना है, किस प्रकार से वहां पर हमने अपनी एक्टिविटीज को दिखाना है। क्योंकि चर्च जाना एक फॉर्मेलिटी नहीं है। बहुत से लोग फॉर्मेलिटी पूरी करने जाते हैं, बहुत से लोग पास्टर के डर से जाते हैं, बहुत से लोग एक बोझ उतारने जाते हैं कि हमारा टाइथ है वो दे दें, या प्रभु भोज है, पहला संडे चलो प्रभु भोज हम ले लेते हैं। ये सब बातें व्यर्थ हैं अगर हम आत्मिक उन्नति नहीं पा रहे हैं तो। क्योंकि जो लोग रेगुलर चर्च जाते हैं उनके अंदर तो एक बदलाव आना बहुत ज़रूरी है। उनके विचारों में, उनके चाल चलन में, दृष्टि में, जुबान में एक बदलाव आना ज़रूरी है, क्योंकि जो वचन सुनते हैं वो हमारे जीवन में काम करता है। लेकिन अगर हम वैसे ही चर्च में जाकर बैठ जाते हैं तो वो चीज़ गलत हो जाती है और हम आत्मिक उन्नति नहीं कर पाते। आत्मिक उन्नति में सबसे बड़ी रुकावट है हमारी आदतें चर्च में एंट्री करने की। चर्च हो या कोई सेमिनार हो या मीटिंग हो, कहीं पर भी जब हम जाते हैं तो हमें शुरुआत से ही एक आत्मिक उन्माद से भरे होकर वहाँ पर जाना चाहिए। चर्च अगर हम जा रहे हैं तो घर से ही हमें वो बातें शुरू कर देनी चाहिए जिससे, जिसके लिए हम जा रहे हैं। हम किसी मामा मामी से, चाचा चाची से, फूफा फूफी से, रिश्तेदारों से मिलने नहीं जा रहे, हम उस, उस शख्सियत से मिलने जा रहे हैं जिसने सारी सृष्टि की रचना की है। वो महान हस्ती है हमारा प्रभु यीशु मसीह। वो कहता है कि मेरे नाम पर दो या तीन जाए इकट्ठे होते हैं, मैं उनके बीच में होता हूँ। तो हम उससे मिलने जा रहे हैं। अब आप एक बात ध्यान दीजिए, आप किसी, आपके सामने कोई छोटा बच्चा बैठा है और आप उसे समझा रहे हैं, आप उसे समझा रहे हैं कि बेटा ऐसे पढ़ो, ऐसे करो, ऐसे जीवन जिया जाता है, बड़ों का आदर करो, छोटों से प्रेम करो, इस तरह आप समझा रहे हैं। लेकिन वो क्या कर रहा है, उठ उठ के बाहर जा रहा है, कभी दरवाजे पे चला गया, कभी फ्रिज में से पानी निकाल के पी रहा है, कभी मोबाइल में लग गया, कभी इधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी इधर देख रहा है, उधर देख रहा है। तो आपको कैसा लगेगा? एक आपके अंदर थोड़ा सा गुस्सा आएगा कि यार ये मेरा आदर नहीं कर रहा, मैं इतनी देर से इसके सामने बैठा हूँ या बैठी हूँ, मैं इसको समझा रहा हूँ, मैं इसको समझा रही हूँ, लेकिन ये इग्नोर कर रहा है। यही परिस्थिति चर्च में होती है जब प्रभु यीशु मसीह चर्च में होता है और हम दूसरे कामों में लगे होते हैं।
हम इधर उधर देख रहे होते हैं, रिश्तेदारों को ढूंढ रहे होते हैं, उनसे बातचीत कर रहे होते हैं, साथ में बैठे होते हैं तो वहां पर बातचीत चल रही होती है, सामने वचन चल रहा है लेकिन बातचीत खत्म नहीं होती। हम किसको इग्नोर कर रहे हैं? हम किसका अनादर कर रहे हैं? हम परमेश्वर का अनादर कर रहे हैं। हम परमेश्वर का अनादर कर रहे हैं। तो हमें करना क्या है, आइए देखेंगे भजन संहिता और उसका बयालीस अध्याय तीसरे पद से मैं पढ़ूंगा। यहां लिखा है, मेरे आंसू दिन रात मेरा आहार हुए हैं और लोग दिन भर मुझसे कहते हैं तेरा परमेश्वर कहाँ रहा। ध्यान से सुनिएगा, यहां पर चर्च की एंट्री के विषय में मैं बताने जा रहा हूं। अब देखिए दाऊद क्या कहता है, चार पद में कहता है, मैं भीड़ के संग जाया करता था, मैं जय जयकार और धन्यवाद के साथ उत्सव करने वाली भीड़ के बीच में परमेश्वर के भवन को धीरे धीरे जाया करता था। ये तरीका है चर्च में जाने का। उत्सव, एक अंदर एक उन्माद, एक त्यौहार वाली एक हमारी फीलिंग होनी चाहिए कि हम किससे मिलने जा रहे हैं। जरूरी नहीं कि क्रिसमस हो तभी हम उन्माद से भरे हों, जोश से भरे हों, तब हम बड़े ही जोश के साथ एंट्री करें चर्च में। नहीं, हमारे लिए तो हर दिन उत्सव है, हर दिन त्यौहार है, हर दिन जवंत होने का दिन है। तो उसमें संडे भी है। संडे को जब हम चर्च जाते हैं तो कैसे जाना, यहाँ पर दाऊद बताता है कि मैं जय जयकार और धन्यवाद के साथ उत्सव करने वाली भीड़ के बीच में परमेश्वर के भवन को धीरे धीरे जाया करता था। उत्सव, जय जयकार, है ना, क्या क्या लिखा है, जय जयकार, धन्यवाद, उत्सव, तीन बातें। जय जयकार करते हुए, परमेश्वर को धन्यवाद देते हुए और उत्सव मनाते हुए, यानी कि परमेश्वर की आराधना स्तुति करते हुए। ये यहूदी लोग करते हैं जो यीशु मसीह को जानते भी नहीं, ये उनके विषय में लिखा है। आज भी वो लोग ऐसे ही करते हैं, जब घर में उठते हैं तो अगर वो आराधनालय जाने का उनका समय है तो वो प्रेस करते समय भी, नहाते समय भी, घर से निकलते समय भी, चाहे वो अपनी गाड़ी में जा रहे हो, चाहे वो कैब में हो, चाहे वो ट्रेन में हो, चाहे वो पैदल हो, लेकिन उनके मन में परमेश्वर की आराधना स्तुति होती है। जब वो एंट्री करते हैं चर्च में, आराधनालय में, तो वो आत्मा से भरे होते हैं, एक उन्माद से भरे होते हैं, उत्सव से भरे होते हैं। यहाँ दाऊद कहता है कि जय जयकार और धन्यवाद के साथ उत्सव करने वाली भीड़ के बीच में परमेश्वर के भवन को धीरे धीरे जाया करता था, ये स्मरण करके मेरा प्राण शोकित होता है। ऐसे ही हमको भी क्या करना है, एंट्री करनी है चर्च में। हम संसारिक बातें करके करते हुए चर्च में ना जाएं। हम परमेश्वर के बारे में, परमेश्वर की बातों के बारे में, वचन के बारे में बातचीत करते हुए और अपने मन में आत्मिक गीत भजन गाते हुए, कीर्तन करते हुए चर्च में एंट्री करें। कोई व्यर्थ की बात ना करें, क्योंकि व्यर्थ की बातें हमें बहुत दूर तक ले जाती है, क्योंकि बात में से बात निकलती है और वो फिर बतंगड़ बन जाती है। इसीलिए व्यर्थ की बातें ना करके एक आत्मिक जन बन के परमेश्वर के भवन में एंट्री करने से पहले हमें करना क्या है कि एक अंदर हमारे, हमारे अंदर एक भजन कीर्तन होता रहना चाहिए। परमेश्वर का भजन हम गाते रहें, मन में आराधना करते रहें, स्तुति करते रहें और चर्च में एंट्री करें। भजन संहिता 100 अध्याय देखें अगर, तो उसमें क्या लिखा है और उसका 4 पद, उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करो, उसका धन्यवाद करो और उसके नाम को धन्य कहो। इस तरह से एंट्री करनी है हमको चर्च में। कैसे? फाटकों से धन्यवाद करते हो, प्रभु तेरा धन्यवाद कि तूने हमें जीवन दे दिया, तूने हमें सुरक्षित रखा, तूने हमें अच्छा खाना दिया, कपड़े दिए, हमें मकान दिया, अच्छे घर दिए, अच्छा परिवार दिया है और हमें अच्छे पास्टर दिए हैं ताकि वो तेरे वचन से हमको तृप्त कर दे। Praise the Lord. ऐसा करते हुए जब हम एंट्री करते हैं चर्च में, यहाँ लिखा है उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करो, उसका धन्यवाद करो और उसके नाम को धन्य कहो। इस प्रकार से हमें चर्च में अंदर जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि 5 पद में लिखा है क्योंकि यहोवा भला है, उसकी करुणा सदा की है और उसकी सच्चाई पीढ़ी से पीढ़ी तक बनी रहती है। सीमित नहीं है, एक ही पीढ़ी तक सीमित नहीं है, पीढ़ी दर पीढ़ी उसकी जो करुणा है, उसकी सच्चाई है, उसकी भलाई है, उसका प्रेम है, उसकी आशीषें हैं, वो बनी रहती है, वो कभी नहीं बदलता। Praise the Lord. तो चर्च में एंट्री करते समय हमें क्या करना है? जय जयकार, धन्यवाद, उत्सव। और यहाँ पर भी लिखा है कि उसके आंगनों में धन्यवाद और उसके भवन में, फाटकों में धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करें। संसारिक बातें नहीं, संसारिक बातें हमें शैतान की गिरफ्त में लेकर जाती हैं, लेकिन जब हम आराधना स्तुति करते हुए, धन्यवाद करते हुए चर्च में एंट्री करते हैं, तब हम एक आत्मिक उन्माद से भर जाते हैं और हमारी आत्मिक उन्नति होती है, आत्मिक ग्रोथ होती है और हम एक स्टेप और बढ़ जाते हैं आत्मिक उन्नति में। उसके बाद जो दूसरा स्टेप मैंने बताया था, दूसरा पॉइंट, कि हम चर्च में बैठकर क्या करते हैं, इधर देखते हैं उधर देखते हैं। हमें करना क्या चाहिए, चाहे वो छोटा चर्च हो चाहे वो बड़ा चर्च हो, हम चर्च में आकर बैठते हैं तो हमें करना क्या है कि अपनी आंखों को बंद कर लें, प्रभु से प्रार्थना करें कि प्रभु, ऐसे हाथों को उठाकर कहें, प्रभु आज का वचन मेरे लिए हो, मेरे हृदय की गुड़ाई कर ताकि जो वचन आज मैं सुनूं वो मेरे जीवन में काम करे। प्रभु मेरा जीवन बदल जाए, मेरे अंदर जो ऐसी बातें प्रभु जो तुझे पसंद नहीं, आज के वचन के द्वारा वो सब दूर हो जाए। प्रभु जी मुझे नया बना, मेरे अंदर प्रभु जी नई आत्मा और नया हृदय दे मेरे प्रभु, और मुझे आत्मिक उन्नति दे ताकि मैं तेरी सेवा कर सकूं।
प्रभु मेरी सहायता कर आज का वचन सुनने के लिए, पवित्र आत्मा की उपस्थिति दे प्रभु, ताकि आज का वचन हम सुने और प्रभु जी उसे अपने हृदय में रखें और हमारी आत्मिक उन्नति होने पाए। आमीन। एक छोटी सी प्रार्थना चर्च के चर्च में बैठकर करें। प्रार्थना समाप्त हो जाती है, फिर भी अगर चर्च का टाइम बचा है तो बस धीरे धीरे ताली बजाते हुए प्रभु ऐसे करके धीरे धीरे ताली बजाते हुए, आवाज़ ना आए ताली की, बस इस तरह से आंख बंद करके एक भजन गाते रहिए। जो आपका फेवरेट भजन है वो गाइए और गाते रहिए। मन मन में गाइए, ज़्यादा जोर से नहीं, मन मन में गाते रहिए और प्रभु की उपस्थिति आपके जीवन में होती चली जाएगी। आपको लगेगा कि आपके इर्द गिर्द बहुत सारे लोग हैं, आपको लगेगा कि आप आत्म आत्मा से भर चुके हैं और आपको पता चलेगा कि आज आपने परमेश्वर से कुछ पाया है। यह है दूसरा स्टेप, सही वाला। तीसरी बात, जब हम मोबाइल की बाइबल खोलते हैं तो उसमें मैंने बताया कि हम उसमें क्लिक करके क्या करते हैं, व्हाट्सएप में बिजी हो जाते हैं, फेसबुक में बिजी होते हैं। नहीं, कोशिश करें कि हम ये टेक्स्ट बुक चर्च में या मीटिंग में या सेमिनार में या जो भी सभा होती है उसमें, कॉटेज मीटिंग में हम ये लेकर जाएं, हम ये टेक्स्ट बुक लेकर जाएं। इसमें कोई शर्म की बात नहीं है, यही हमारा जीवन है, इसी से हमारा जीवन बदलता है। तो इसको जब हम लेकर जाएंगे तब क्या होगा, हम उन बातों से बच जाएंगे जो संसारिक बातें हमें घेरना चाहती है, चर्च के अंदर जो एंट्री कर जाती हैं व्हाट्सएप के द्वारा, वो हमसे दूर रहेंगी और हम सिर्फ परमेश्वर से रूबरू होंगे, परमेश्वर के वचन से रूबरू होंगे। हम परमेश्वर के वचन के द्वारा हम परमेश्वर से बातचीत करेंगे। Praise the Lord. तो ये तरीका है चर्च में एंट्री करने का। अगर ऐसा करेंगे तो हंड्रेड परसेंट हमारी आत्मिक उन्नति होगी, अन्यथा हमारा चर्च जाना, सेमिनार में जाना, मीटिंग्स में जाना, समारोहों में जाना बेकार है। हमें घर में बैठे रहना ही चाहिए, क्योंकि ऐसी संसारिक बातों में लिप्त होकर अगर हम परमेश्वर के पास जा रहे हैं तो हमें वहाँ से कुछ भी हासिल नहीं होगा, ना हमारी आत्मिक उन्नति होगी, ना हम आगे बढ़ पाएंगे। हमें करना क्या है, परमेश्वर से मिलने से पहले अपने आप को पूरी तरह से तैयार कर लेना है। जैसे कि जब हम किसी से मिलने जाते हैं, किसी का रिश्ता देखने जाते हैं, किसी के रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं या डेट पर जाते हैं, तो हम बहुत तैयारी करते हैं, तैयार होते हैं, कपड़े साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं, प्रेस करते हैं, उन्हें ड्यू लगाते हैं, बहुत कुछ करते हैं हम लोग, तब हम मिलने जाते हैं। लेकिन परमेश्वर से जब हम मिलने जाते हैं तो ऐसे ही उठ के चल देते हैं, चलो प्रभु से मिलकर आए। जैसे थोमा ने कहा चलो हम भी इसके साथ चलते हैं, हम भी इसके साथ मरने को चलें। जब लाजर के पास प्रभु यीशु मसीह जा रहे थे तो ऐसे नहीं, हमारी आत्मिक उन्नति ऐसे नहीं होगी। हमें वचन के अनुसार, जैसे दाऊद ने कहा, जय जयकार, धन्यवाद और उत्सव मनाते हुए हमें परमेश्वर से मिलना चाहिए। प्रेज the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो जरूर कमेंट्स बॉक्स में लिखिएगा और लिखिए कि प्रभु आज के बाद मैं चर्च में, मीटिंग में, सेमिनार में या कन्वेंशन में जाते समय आत्मिक रीति से उसमें एंट्री करूंगा, आत्मिक रीति से एंट्री करूंगी, क्योंकि मुझे आत्मिक उन्नति चाहिए। Praise the Lord. इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। True Pearls में आज का सवाल है कि एप्राता किस शहर का नाम है, उसका दूसरा नाम क्या है? अगर जानते हैं तो कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिए, अगर नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको आज के जो सवाल का जवाब मिलेगा उसमें आप उस लिंक को क्लिक कीजिए और जान लीजिए कि एप्राता किसे कहा गया है। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए। जिद है सच को फैलाने की। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ, एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और चर्च में, सेमिनार में, कन्वेंशन में, मीटिंग में, कॉटेज मीटिंग में शामिल होने से पहले अपने आप को तैयार कर लीजिए, आत्मिक बन जाइए और आत्मिक उन्नति की लालसा करते हुए परमेश्वर के लोगों से मिलिए। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे।